तो हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के स्टूडियो में हम बात करने वाले Sharjah Ramadan T twenty league की जो मैच है KAS VS BG के बीच की जो मैच है, जिसको मैंने अभी आपको हाईलाइट करके दिखा दिया, उसके चार ड्रीम इलेवन की टीम्स हम देखने वाले हैं, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग ज़रूर जीत सकते हैं। तो दोस्तों जैसे कि मैंने मैच को हाईलाइट करके दिखा दिया, उस पर आपको क्लिक कर लेनी है। अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई है तो क्रिएटर टीम पर क्लिक कीजिएगा, लेकिन मैं ऑलरेडी चार टीम से यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे मैं एक एक करके आपको प्रीव्यू करके दिखाऊंगा किस किस को लिया है, किसको नहीं लेना है और कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बनाया है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ पे चलते हैं दोस्तों। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आपने चैनल को अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुँचते रहे और आप अच्छी खासी अर्निंग करते रहे। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं my team पर क्लिक करके, और पहली टीम को मैं आपको सीधे प्रीव्यू कराने वाला हूँ। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे काफ़ी सारे प्लेयर है जो दोस्तों यहाँ पे fan code E C S T ten की जो मैचेस रहती है, इसमें काफ़ी प्लेयर है जो खेलते रहते हैं और काफ़ी एक्सपीरियंस हो चुके हैं अब। पिछले एक दो साल से ये प्लेयर खेल रहे हैं, जैसे कि एच टायर। जी हाँ दोस्तों, ये भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर है और अच्छी खासी कीपिंग भी कर सकते हैं, ये भी काफ़ी एक्सपीरियंस है। इसके बाद यहाँ पे यू फारूक, जी हाँ दोस्तों ऑलराउंडर्स, मैं अभी आपको सिर्फ बता रहा हूँ कि कौन ज़्यादा एक्सपीरियंस है, ये भी अच्छे खासे एक्सपीरियंस है। उसके बाद जे जनार्दन भी काफ़ी एक्सपीरियंस है। ए लाकरा ने पिछले कुछ, कुछ दिनों पहले एक सीरीज़ में काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया था। एम अजहर ये भी ज़बरदस्त है और यहाँ पे एस अहमद ये भी काफ़ी ज़बरदस्त है। तो यहाँ पे काफ़ी अच्छे प्लेयर है। जो जे जनार्दन की बात करना रह गया दोस्तों, तो ये भी काफ़ी ज़बरदस्त प्लेयर है। तो ये सब एक्सपीरियंस प्लेयर है। और इसके अलावा भी एक एस कल्याण बोल के प्लेयर है, वो पिछले मैच में प्लेइंग इलेवन में नहीं थे, लेकिन वो अगर रहते हैं तो आप उनको भी ज़रूर लीजिएगा। चले शुरू कर लेते हैं वीडियो को। सबसे पहले कीपिंग की बात करें तो एच ताहिर को लूँगा मैं। अगर बैटिंग की बात करें तो जे खान को ले रहा हूँ, यू खान को ले रहा हूँ, फैयाज अहमद को ले रहा हूँ। ज़बरदस्त है दोस्तों तीनों के तीनों, ज़रूर आप इन तीनों को लेंगे तो अच्छा रहेगा। अगर बात करें ऑलराउंडर्स की तो ए लाकरा को ले रहा हूँ, यू फारूक को ले रहा हूँ, जे जनार्दन के साथ जा रहा हूँ, टी मोहम्मद महमूद के साथ भी मैं ज़रूर जाऊँगा। गेंदबाजी की बात करें तो यहाँ पे भी काफ़ी ज़बरदस्त गेंदबाज है, एस अहमद है, एम अजहर है, जेड अली टू है। तो इस तरह से दोस्तों काफ़ी ज़बरदस्त टीम है ये, और ज़रूर आप इसे ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करेंगे तो काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या अच्छी खासी अर्निंग ज़रूर कर सकते हैं। तो इसीलिए ग्रैंड लीग के लिए पहले यूज़ कर लीजिएगा, उसके बाद चाहे जितने भी आप स्मॉल लीग लगाइए, जितने भी ग्रैंड लीग लगाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। काफ़ी बढ़िया टीम बनी है दोस्तों। कप्तान और वाइस कप्तान की बात करें तो ऑफकोर्स ए लाकरा को कप्तान बना रहा हूँ, काफ़ी लोगों ने इनको कप्तान बनाया। वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ एफ फैयाज अहमद को, काफ़ी लोगों ने इनको भी वाइस कैप्टन बनाया। तो पहले आपको पता है मैं जनता जनार्दन के साथ ही जाता हूँ, यानी जिनको सबसे ज़्यादा कप्तान और वाइस कैप्टन बनाया लोगों ने उनके साथ ही जाता हूँ। हाँ, फिर भी मैं आपको इनके स्टैट्स की बात कर लेते हैं तो इनके स्टैट्स के बारे में भी बताऊँगा। सबसे पहले लाकरा की बात कर लेते हैं तो तो कुल मिला के लाकरा ने अभी तक मतलब तीन मैचेस खेले हैं, जिसमें एक मैच में उनको कुछ खास, पहली जो मैच थी कुछ खास नहीं करते आए थे, ना रन बने थे, ना ही उनके, उनको विकेटें मिली थी। लेकिन दूसरे मैच से उनका शुरू हो गया था अच्छा परफॉर्मेंस। जी हाँ दोस्तों, बैटिंग में इन्होंने यहाँ पे इक्यावन रन बनाए थे, गेंदबाजी में कुछ खास नहीं कर पाए थे। तीसरे मैच की अगर बात करें तो गेंदबाज बल्लेबाजी में सत्रह ही रन बना पाए थे, लेकिन विकेटें तीन मिली थी। तो कुल मिला के इनके अगर पहली मैच को छोड़ दिया जाए तो दो मैचेस में काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस रहा है, विकेटें मिली है, साथ ही साथ रन्स भी बने हैं उनके बल्ले से। अगर बात करें फैयाज़ अहमद की तो ये हमारे हमारे वाइस कैप्टन है और इनके भी स्टैट्स की बात करनी ज़रूरी है दोस्तों। तो इन्होंने अभी तक तो इन्होंने अभी तक जो बैटिंग की है दोस्तों, ज़बरदस्त बैटिंग की। एक मैच में सिर्फ उनतीस रन बना पाए, लास्ट जो मैच है एक मैच में उन्होंने चौवालीस रन बनाए और एक मैच में छियासठ गेंदों में 122 रनों की पारी खेली। जी हाँ दोस्तों, 122 रनों की ज़बरदस्त पारी खेली है। तो इनको कहीं ना कहीं आप कप्तान ज़रूर बनाएगा। अभी फ़िलहाल मैं इनको वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। इस टीम को क्लोज करते हैं और दूसरी टीम को हम देख लेते हैं किस तरह से मैंने बनाई है। चलिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने कीपिंग में आपको चेंज कर लिया, एम हयात को लिया है यहाँ पे, और बल्लेबाजी में मैं चार बल्लेबाजों के साथ जा रहा हूँ। जे खान के साथ जा रहा हूँ, एफ नवाज के साथ भी जा रहा हूँ, यू खान के साथ भी जा रहा हूँ, फैयाज़ अहमद को वापस ले रहा हूँ। अगर बात करें ऑलराउंडर में तीन ही ऑप्शन रहेंगे क्योंकि ऑलरेडी चार बल्लेबाजों को मैं सिलेक्ट कर चुका हूँ। तो यहाँ पे ऑलराउंडर में मैंने लाकरा को वापस लिया है, यू फारूक को वापस लिया है, जे जनार्दन को वापस लिया है। तीनों बेस्ट ऑलराउंडर्स है, इनको हम छोड़ नहीं सकते दोस्तों। अगर बात करें गेंदबाजी की तो अजहर है हमारे पास, जेड अली टू है और बी इकबाल को मैंने पिछले टीम में नहीं लिया था। इनको भी कहीं ना कहीं एक टीम में तो ज़रूर आप रख सकते हैं, इनको अपनी टीम में शामिल कीजिएगा, फ़ायदा साबित होगा आपको। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी बढ़िया गेंदबाज है ये तीनों की तीनों, ज़रूर आप इन तीनों के साथ जा सकते हैं। तो कुल मिला के देख सकते हैं काफ़ी ज़बरदस्त टीम है और ये भी टीम आप ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा और उसके बाद चाहे आप जितने भी स्मॉल लीग की यूज़ के लिए यूज़ कीजिए, लेकिन एक ग्रैंड लीग ज़रूर लगाइएगा, उसके बाद इससे स्मॉल लीग के लिए यूज़ कीजिएगा। वैसे तो देखा जाए तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी स्टैट्स दिखा दिए थे, जो हमने फैयाज़ अहमद को इस टीम में मैंने पहले ही बताया था कप्तान बनाऊँगा और इस टीम में मैंने उनको कप्तान भी बना लिया है और वाइस कैप्टन बनाया है जेड अली को। जी हाँ दोस्तों, तो ऑलरेडी इनकी स्टैट्स की बात कर चुके हैं। तो फैयाज़ अहमद ने एक, एक मैच में उनतीस रन, एक मैच में चौवालीस रन और एक मैच में 122 रनों के धमाकेदार पारी खेली थी। तो इसीलिए यहाँ पे मैंने इनको कप्तान भी बना लिया है। वाइस कप्तान की अगर बात करें तो इनके भी स्टैट्स देखने ज़रूरी है क्योंकि हमें समझना चाहिए हमने इनको कप्तान और वाइस कप्तान क्यों बनाया है। तो इनके स्टैट्स के बारे में अगर बात करें तो अभी तक इन्होंने तो इनका लास्ट मैच का परफॉर्मेंस अगर अनदेखा कर लिया जाए, पिछले मैच में कुछ खास नहीं कर पाए थे, लेकिन उससे पहले इन्होंने दो मैच में गजब की गेंदबाजी की है दोस्तों। एक मैच में इन्होंने पाँच विकेट्स लिए थे दोस्तों और एक मैच में उन्होंने चार विकेटें लिए थे। तो इसीलिए इनको कहीं ना कहीं कैप्टन बनाना ज़रूरी है, कहीं ना कहीं वाइस कैप्टन भी बनाना ज़रूरी है। आप चाहे तो एक टीम में इन्हें कैप्टन भी बना सकते हैं, एक टीम में इनको वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं। तो इसीलिए मैंने यहाँ पे इनको अभी फ़िलहाल तो वाइस कैप्टन बनाया। फिर से अगर बात करूँ तो एम हयात को लिया है कीपिंग में, इसके बाद J Khan, F Nawaz, U Khan, Fayyaz Ahmed, उसके बाद ऑलराउंडर्स में ए लाकरा, यू फारूक, जे जनार्दन, गेंदबाजी में एम अजहर, जेड अलीटू और बी इकबाल। अगर बात करें कप्तान फैयाज अहमद है, इनके स्टैट्स हम देख चुके हैं, जेड अली टू है, इनके भी स्टैट्स हम देख चुके हैं। तो अब इस टीम को क्लोज करते हैं और तीसरी टीम में आपको दिखाता हूँ किस तरह से मैंने बनाई है। तो हर टीम में कुछ ना कुछ सरप्राइजिंग चेंजेस किए मैंने। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, ऑफकोर्स एच टायर को वापस लिया है, लेकिन ये टीम काफ़ी संतुलित बनाई है। यहाँ पे छः बल्लेबाजों को मैंने इस टीम में लिया है। हाँ, ऑफकोर्स छः बल्लेबाज लेने की वजह से एक ऑलराउंडर, एक ही ऑलराउंडर हम ले पाएंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं एच ताहिर के बाद हमने जे जे खान को लिया है, एफ नवाज को लिया है, यू खान को लिया है, डी इजाज भी काफ़ी ज़बरदस्त प्लेयर है, हाँ परफॉर्मेंस थोड़ा डाउन है, इनको भी ले लिया है, फैयाज अहमद को ऑफकोर्स लिया है और एम अजहर अफजल को भी इस टीम में शामिल कर लिया है, ये भी काफ़ी ज़बरदस्त प्लेयर है। तो इस तरह से छः बल्लेबाज मैंने इस टीम में लिए और ऑलराउंडर्स की बात करें तो अलाकरा को नहीं छोड़ सकते, इनको ज़रूर लूँगा। अगर बात करें गेंदबाजी में तो एस अहमद है, एम अजहर है और जेड अली टू भी है। तो काफ़ी ज़बरदस्त टीम है दोस्तों। ये भी टीम आपको ऑफकोर्स मैं कहूँगा कि स्मॉल लीग के लिए यूज़ कीजिए, नहीं कीजिए कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन इस टीम को भी ग्रैंड लीग के लिए ज़रूर यूज़ कीजिएगा, आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं, अच्छी खासी अर्निंग तो ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन आप अगर यूज़ करेंगे तो ही आपको फ़ायदा होगा, नहीं तो कैसे होगा दोस्तों। इसीलिए ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा। अब अगर फिर से कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो एक गेंदबाज है अजहर अली, माफ़ कीजिएगा एम अजहर, इनको मैंने कप्तान बनाया। एक ऑलराउंडर है लाकरा के, जैसे कि मैं पहले भी तारीफ कर चुका हूँ, काफ़ी ज़बरदस्त ऑलराउंडर, इनको मैं वाइस कैप्टन बना रहा हूँ और कहीं ना कहीं इनको कप्तान भी बनाना ज़रूरी है। फिलहाल पर मैं, मैं इनको कप्तान बनाऊंगा। बात कर लेते हैं इन दोनों के स्टैट्स की फिर से। तो सबसे पहले हमने कप्तान बनाया अजहर को, तो इनके स्टैट्स के बारे में सबसे पहले जान लेते हैं। तो अभी तक इन्होंने भी तो एक मैच में तीन विकेट, एक मैच में दो विकेट और एक मैच में एक विकेट, तो इस तरह से इन्होंने काफ़ी कमाल की अभी तक गेंदबाजी की है और हर मैच में विकेटें भी लिए। तो इसीलिए यहाँ पे इनको आप कप्तान ज़रूर बना सकते हैं, इनके स्टैट्स काफ़ी बढ़िया है एज अ गेंदबाज। अगर बात करते हैं एक मैच में इनके बल्ला भी ठीक ठाक, मतलब दस बारह रन भी बनाए थे, तो यानी कुल मिला के ये अगर ज़रूरत पड़ी तो दस बारह रन भी बना सकते हैं। तो कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी बढ़िया है। इसके बाद अब वाइस कैप्टन के स्टैट्स की बात करें तो जो है ए लाकरा, तो इनके स्टैट्स की बात करें तो इन्होंने अभी तक ऑलरेडी एक जगह पे जगह पे हम उनको कप्तान बता चुके हैं। एक मैच में उन्होंने सत्रह रन और तीन विकेटें ली थी, एक मैच में बल्ला चला था, इक्यावन रन बनाए थे और एक मैच में उनका खास परफॉर्मेंस नहीं रहा था। तो कुल मिला के ये टीम फिर से कहूँगा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन एक ग्रैंड लीग लगाने के बाद यूज़ कीजिएगा। चौथी टीम जो वहाँ पे भी और सरप्राइज़ है मेरे पे, मेरे पास, तो हम उसको भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं चौथी टीम में एच टायर को वापस ले रहा हूँ। यहाँ पे चार बल्लेबाज, चार गेंदबाज और दो ऑलराउंडर के साथ मैं जा रहा हूँ। एच टायर के बाद मेरे पास है J Khan, D Ijaz, Fayyaz Ahmed, F Afzal one. इस तरह से चार बैट्समैन को मैंने लिया है जो कि चारों के चारों बेस्ट बैट्समैन है। हाँ, कुछ रिस्की प्लेयर मैंने लिए हैं लेकिन काफ़ी ज़बरदस्त है, वो भी प्लेयर ज़रूर आपको फ़ायदा करा के दे सकते हैं। अगर बात करें ऑलराउंडर्स में तो लाकरा का तो लिया ही, लेकिन एफ यू फारूक वन को भी इस टीम में शामिल कर लिया है। अगर बात करें गेंदबाजी में मेरे पास चार ऑप्शन है इस बार, एस अहमद है, एम अजहर है, जेड अली टू है, बी इकबाल है। तो इस तरह से सभी की सभी ये टीम भी काफ़ी ज़बरदस्त है और ये भी टीम आप ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करेंगे तो काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, काफ़ी फ़ायदा यानी आप ग्रैंड लीग भी जीत सकते हैं, अच्छी खासी अर्निंग तो ज़रूर कर सकते हैं। और उसके बाद अगर फिर भी आप ग्रैंड लीग के बाद स्मॉल लीग भी लगाना चाहे तो ज़रूर इस टीम पर लगा सकते हैं। तो कुल मिला के ये अगर चारों टीमें अगर आप ग्रैंड लीग के लिए लगा देंगे तो आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। आप, आपको एक आध टीम ग्रैंड लीग जिता सकते हैं या फिर चारों टीम, टीम अच्छे रैंक लेकर आपको अच्छी खासी अर्निंग करा सकती है। अब बात करते हैं फिर से कैप्टन और वाइस कैप्टन की। तो मैंने इस टीम का कैप्टन जेड अली टू को बनाया और यू फारूक को इस टीम का वाइस कैप्टन बनाया। जी हाँ दोस्तों, थोड़े सरप्राइजिंग है और परफॉर्म काफ़ी कम लोगों ने इन पर दाव लगाया, जिस जे, जो कि आपको फ़ायदे में फ़ायदेमंद साबित हो सकता है, क्योंकि इनको अगर कम लोगों ने कप्तान और वाइस कप्तान बनाया और अगर ये सक्सेस हो जाते तो फ़ायदा किसको सबसे ज़्यादा होने वाला है, आपको होने वाला है, क्योंकि इन्होंने इनको कप्तान और वाइस कप्तान बनाने की हिम्मत आपने की थी, तो इसीलिए आपको हिम्मत की कीमत मिलेगी दोस्तों। इसीलिए इन दोनों को कप्तान और वाइस कप्तान बनाना काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। तो दोस्तों फिर से इनके स्टैट्स की बात करें तो सबसे पहले जेड अली टू को मैंने कप्तान बनाया, तो इनके स्टैट्स के बारे में पहले बात कर लेते। तो अभी तक इन, इन्होंने वैसे इनका लास्ट मैच में परफॉर्मेंस अच्छा नहीं रहा है, लेकिन उसके पहले दो मैचेस में उन्होंने एक मैच में पाँच विकेटें ली थी और एक मैच में उन्होंने तीन विकेटें ली थी। तो इसीलिए अगर आप इनको कप्तान या वाइस कप्तान बनाते तो आपको फ़ायदा ही होने वाला, नुकसान होने वाला नहीं है दोस्तों जी। इसीलिए मैं कहूँगा कि कप्तान ज़रूर आप इनको बनाइएगा, आपको फ़ायदे में आप रहेंगे मुझे लगता है, तो आप कर सकते हैं। तो दोस्तों पाँच विकेटें और तीन विकेटें, तो इस तरह से उन्होंने काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी अभी तक की है। अब बात कर लेते हैं फा-, यू फारूक की, तो एक अच्छे खासे ऑलराउंडर है और इनके स्टैट्स के भी बारे में बात करते हैं तो अभी तक इन्होंने बल्ले से ठीक ठाक परफॉर्मेंस किया है, एक मैच में 27 रन, एक मैच में 32 रन और दो मैचेस में एक एक विकेट निकालने में भी कामयाब रहे। हाँ, इनका परफॉर्मेंस इतना अच्छा नहीं है कि इनको कप्तान या वाइस कप्तान बनाया जाए, लेकिन थोड़ा सरप्राइजिंग रखिए दोस्तों। हो सकता है ये अच्छा परफॉर्मेंस करे और हो सकता है इनके परफॉर्मेंस की वजह से आप ग्रैंड लीग जीत जाए, तो इसीलिए थोड़ा सरप्राइजिंग कहीं ना कहीं रखना ज़रूरी होता है दोस्तों, तभी आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं। तो कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी बढ़िया बन चुकी है, इस टीम को भी क्लोज कर लेते हैं। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों, आपको लगता है कि चारों टीमों में कुछ चेंजेस करने चाहिए तो आप ज़रूर कर सकते हैं, या फिर आप कैप्टन और वाइस कैप्टन चेंज करना चाहे तो भी चेंज कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा, थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है। हाँ, एक दो चेंजेस करना चाहे तो आप ज़रूर कर सकते हैं। साथ ही साथ मैं पहले ही बता चुका हूँ और फिर से बता रहा हूँ, एस कल्याण को अगर टीम में रहते हैं, प्लेइंग इलेवन में शामिल रहते हैं तो उनको ज़रूर लीजिएगा कहीं ना कहीं। I hope आपको मेरी ये सभी टीमें और मेरा ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा, और अगर पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चैनल को अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक कर दीजिए। साथ ही साथ टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ पे जाके उसे ज्वाइन कर लीजिए, ताकि कुछ भी चेंजेस रहते हैं तो मैं आपको बता सकूँ कि क्या चेंजेस करने हैं, किसको ड्रॉप किया गया है और उनकी जगह पे आप किसको ले सकते हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद, गुड बाय।